चोल वंश में एक राजा से दूसरे राजा को जब सत्ता हस्तांतरण होती थी तो उस वक्त शीर्ष पुजारी जो होते थे वो आशीर्वाद दिया करते थे, और वो तो तब राजाओं का तो राजाओं का वक्त था, तो उस वक्त तो जो राजा बनता था वो तो आजीवन राजा रहता था। तो लोग आज पूछ रहे हैं तो क्या मोदी जी को जब ये अधिनम के लोग आएंगे, वो ये राजदंड सौंपेंगे, तो क्या हम ये कहना चाहते हैं, ये संदेश देना चाहते हैं कि मोदी जी आजीवन जो है वो प्रधानमंत्री रहेंगे?
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न किया है। वैसे जिनके हाथ में पहली बार आया था उन्होंने तो अपना राजवंश स्थापित कर लिया था। यह विश्व के लोकतांत्रिक सबसे बड़ा लोकतांत्रिक राजवंश है जो चार पीढ़ियों से उसके बाद वही होते चले आ रहे हैं। परंतु हम तो एक बात और आपको याद दिला दे, दर्शकों को नहीं पता होगी, चोल साम्राज्य एक ऐसा साम्राज्य था जहां पर पहली बार, मतलब ये 2000 साल पहले के दौर की बात बता रहा हूं, जहां वोटिंग के द्वारा ग्राम पंचायत और नगर पंचायत के सदस्य चुने जाते थे। छह समितियां होती थी, पांच समितियां होती थी, छह छह लोग उसमें होते थे, तीस लोगों की कुल समिति बनती थी गांव का प्रशासन चलाने के लिए, और उन समिति के सदस्यों का चयन मताधिकार के द्वारा होता था। तो कहीं ना कहीं यह भी दर्शाता है कि जनता के प्रतिनिधि, उस समय जो पुजारी भी होते थे वो जनता के प्रतिनिधि माने जाते थे। इसलिए पुरोहित शब्द का अर्थ है जो संपूर्ण पुर यानी संपूर्ण जो बस्ती है, संपूर्ण नगर है, उसके हित का प्रतिनिधित्व करता हो वह पुरोहित है। इसीलिए बहुत सी ऐसी बातें होती थी, वह भी जनता का ही प्रतिनिधित्व होता था। वो भी इसीलिए जन, इसीलिए मैंने कहा ना कॉन्सेप्ट ऑफ ट्रस्टीशिप का प्रतीक था कि हम शासक नहीं, हम मालिक नहीं हैं, हम प्रतिनिधि हैं। प्रतिनिधि किसके हैं? उस ईश्वरीय सत्ता के जिसने हमें जनता की सेवा करने का अवसर दिया। इसलिए भी अपने आप में अलग था। और यहां मैं एक और फैक्ट कह दूं जो इस बात के लिए कई लोगों को लग सकता ना साहब वो राजा थे और वो सब। मान्यवर, एक मैं फैक्ट कोट करता हूं, दुनिया में पिछले ढाई हजार सालों में जितने नरसंहार हुए हैं, यानी शासन के द्वारा मारे गए लोगों की संख्या, यानी युद्ध के बाद का नरसंहार या किसी शासक ने अपनी जनता को मरवाया हो, तीस साल रिसर्च करने के बाद हवाई यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं आर जी रमल, कोई जाके चेक कर सकता है, उन्होंने एक वेबसाइट बनाई जिसका नाम है डेमोसाइट। तीस साल रिसर्च करने के बाद विश्व के सभी देशों के उन्होंने एक लंबी रिसर्च टीम के साथ ढाई हजार साल के बाद यह अनुमान लगाया है कि एक अरब बीस करोड़ लोग इन ढाई हजार सालों में शासन के द्वारा मरवाए गए, उनकी हत्याएं नरसंहार कराया गया है। परंतु भारत, उन्होंने कहा, एकमात्र राज्य जहां तेरहवीं शताब्दी से पहले कोई बड़ा नरसंहार नहीं हुआ, एक कलिंग और एक दो और उदाहरण छोड़ के, जिसमें कि वो भी युद्ध के कारण था और उसमें भी कुछ हजार यानी एक लाख से कुछ हजार लोगों की मृत्यु मानी जाती है और उसमें भी हृदय परिवर्तन करने में भूमिका निभाई। अब तेरहवीं शताब्दी के बाद भारत में क्या हुआ था यह दर्शाता है कि विश्व में बर्बर साम्राज्य रहा होगा, पर हमारे यहां एक सुसंस्कृत साम्राज्य था, जिसे मैं अटल जी की कविता की वह पंक्ति में पूछता हूं, इसीलिए सब समाप्त भी हो गए, हम आज जीवित भी हैं। जो अटल जी ने एक पंक्ति कही थी कि दुनिया का इतिहास पूछता ग्रीस कहां, यूनान कहां है, घर घर में शुभ अग्नि जगाता वह इन उन्नत ईरान कहां है। दीप बुझे पश्चिमी जगत के, छाया जब बर्बर अंधियारा, तभी चीर कर तम की छाती चमका हिंदुस्तान हमारा। और मैं एक बिंदु और कह दूं, चोल साम्राज्य में आपको पता है बृहदेश्वर का मंदिर एक ऐसा मंदिर है जो तंजावुर में बनवाया गया चोल राजाओं के द्वारा, जो बगैर नींव का मंदिर है, जिसके ऊपर 80 टन का पत्थर रखा। आज तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है जो 80 टन के पत्थर को इतना ऊपर ले जा सके, मगर वो भारत के विलक्षण इमारतों में नहीं दिखाया जाता था। कथित रूप से कुछ विदेशियों द्वारा बनाई गई इमारतों को भारत के प्रतिनिधित्व के रूप में दिखाया जाता था। इसलिए बहुत सारी चीजें अमृत काल में वास्तविकता में आ रही हैं, जिसपे हर भारतीय को जानने का भी अधिकार है और गर्व करने का भी अधिकार है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।